Future of digital marketing in India after this lockdown period. Hello everyone, my name is Vishal Wakhare. I am a digital marketing trainer and consultant. आज का वीडियो आप लोगों के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है फ्रेंड्स, because आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं what is the future of digital marketing in India after this lockdown period. आने वाले समय में Digital Marketing में आपको क्या-क्या करियर ग्रोथ एंड क्या-क्या करियर अपॉर्चुनिटीज़ मिल सकती है, वो आज हम इस पर्टिकुलर वीडियो में डिस्कस करेंगे। ये वीडियो बेसिकली उन लोगों के लिए होने वाला है जिनके पास ऑलरेडी Digital Marketing में काफ़ी ज़्यादा एक्सपीरियंस है, जो लगभग चार या छः साल से Digital Marketing में ऑलरेडी काम कर रहे हैं। प्लस उन लोगों के लिए होने वाला है जिन्होंने Digital Marketing में जस्ट अपना करियर स्टार्ट किया है। प्लस उन फ्रेशर्स एंड बिगनर्स के लिए होने वाला है जो Digital Marketing में अपने करियर को स्टार्ट करना चाहते हैं। So friends, don't forget to watch this video till the end. चलिए शुरुआत करते हैं। फ्रेंड्स, आप डेली बेसिस पे न्यूज़ चैनल्स को या फिर ऑनलाइन न्यूज़ को फॉलो ज़रूर करते होंगे एंड आपको पता होगा कि राइट now Indian economy काफ़ी ज़्यादा स्लो चल रही है। lockdown से पहले भी ये स्लो थी एंड lockdown के बाद तो काफ़ी ज़्यादा हिट हुआ है इंडियन इकोनॉमी को। ऐसी जो सिचुएशंस आती हैं कंट्री में, ये सिचुएशंस सारे सेक्टर्स को एंड सारे इंडस्ट्रीज़ को कहीं ना कहीं अफेक्ट ज़रूर करती है। किसी सेक्टर्स को बहुत ज़्यादा बैडली अफेक्ट करती है, वेयरएज किसी सेक्टर्स को एकदम से ऊपर लेके जाती है। Now for example, यदि हम बात करें ऑनलाइन एंटरटेनमेंट इंडस्ट्री की, जैसे कि नेटफ्लिक्स, हॉटस्टार या फिर अमेजॉन प्राइम, या फिर हम बात करें बिजनेस कम्युनिकेशन ऐप्स की, जैसे कि Zoom, go to meeting, Google Hangout, ऐसे जो बिजनेस है इनका बिजनेस काफ़ी ज़्यादा ग्रो हुआ है इस पर्टिकुलर lockdown पीरियड में एंड इनके सेल्स में भी काफ़ी ज़्यादा ड्रास्टिक इंक्रीज देखने को हमको कहीं ना कहीं ज़रूर मिलेगा। Health industry and gaming industry में भी काफ़ी ज़्यादा ग्रोथ हुई है इस lockdown पीरियड में। And at the same time ऐसे बहुत सारी इंडस्ट्रीज़ है, ऐसे बहुत सारे सेक्टर्स है बहुत ज़्यादा हिट हुए हैं ड्यू टू lockdown, जिसके ऊपर अपनी इंडियन इकोनॉमी डिपेंड करती थी। यदि हम बात करने जाए टूर्स एंड ट्रैवल्स की, हॉस्पिटैलिटी की, यदि हम बात करने जाए फार्मिंग की, इवेंट मैनेजमेंट कंपनीज की, तो ये जो सेक्टर्स है इन सेक्टर्स को काफ़ी ज़्यादा नुकसान झेलना पड़ा है इस lockdown पीरियड में। यदि हम Digital Marketing की बात करने जाए तो Digital Marketing India में 2016 के बाद से काफ़ी ज़्यादा ग्रोथ में दिख रहा है। सिंस डीमोनिटाइजेशन लोगों ने धीरे-धीरे करके ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पे आना स्टार्ट कर दिया है, जिसके वजह से ऑनलाइन के जो सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स है या फिर हम गूगल के प्लेटफॉर्म्स की बात करें तो यहाँ पे ट्रैफिक काफ़ी ज़्यादा इंक्रीज हो चुका है। प्लस जो ऑनलाइन पेमेंट ऐप्स है जैसे कि पेटीएम हो जाए या गूगल पे हो जाए, ये काफ़ी ज़्यादा यूज़ में आ रहा है डीमोनिटाइजेशन के बाद से। यदि आप इस ग्राफ की तरफ देखोगे तो इस ग्राफ के अकॉर्डिंग जो नंबर ऑफ इंटरनेट यूजर्स है वो ऑलमोस्ट 2015 में थे 340 मिलियंस, जो कि इंक्रीज होके हो चुके हैं आज की डेट में, जो कि है 2020 में ऑलमोस्ट 730 मिलियंस एंड एक्सपेक्ट किया जा रहा है कि 2021 तक ये इंक्रीज होके हो जाएंगी ऑलमोस्ट 829 मिलियंस एंड बाय 2025 ये इंक्रीज होके हो, हो सकते हैं ऑलमोस्ट 1000 मिलियंस।
जैसे जैसे नंबर ऑफ इंटरनेट यूजर्स बढ़ते जा रहे हैं इंडिया में, एडवर्टाइजर्स को भी पता चल गया है कि उनकी जो टारगेट ऑडियंस है वो बेसिकली online प्लेटफॉर्म पे ज़्यादा प्रेजेंट है, जिसके वजह से digital marketing as a strategy and as a method काफ़ी ज़्यादा यूज़ किया जा रहा है। फ्रेंड्स, यदि हम Digital Marketing के ग्रोथ रेट की बात करने जाए, जैसे कि आप इस ग्राफ में देख सकते हो कि Digital Marketing का जो ग्रोथ रेट था एज कंपेयर टू 2009, 2019 में इसमें ऑलमोस्ट 14 टू 16% इंक्रीज देखने को हमको मिला है, जिसके वजह से Digital Marketing का जो एड साइज था वो 2019 में बढ़ के हो चुका है ऑलमोस्ट 70,000 सीआर का। एंड एक्सपेक्ट ये किया जा रहा है बाय द एंड ऑफ 2023 इसमें और 14 टू 15% इंक्रीज देखने को हमको ज़रूर मिलेगा, जिसके वजह से Digital Marketing का जो एड साइज है बाय द एंड ऑफ 2023 ये हो जाएगा 1,20,000 सीआर का। तो आप देख सकते हो कि Digital Marketing में कितना ज़्यादा ग्रोथ रेट हमको देखने को मिल रहा है। लेकिन ये जो स्टैटिस्टिक्स या फिर ये जो फिगर्स है फ्रेंड्स, ये lockdown के पहले के हैं, लेकिन यदि हम lockdown कंसीडर करें तो ये स्टैटिस्टिक्स एंड फिगर्स में हमको काफ़ी ज़्यादा ड्रास्टिक इंक्रीज देखने को मिलेगा, because lockdown की वजह से जो नंबर ऑफ इंटरनेट यूजर्स है, जो नंबर ऑफ एडवर्टाइजर्स अपने बिजनेस को promote कर रहे हैं online प्लेटफॉर्म पर, वो काफ़ी ज़्यादा इंक्रीज हो चुका है, इसलिए ये स्टैटिस्टिक्स में भी काफ़ी ज़्यादा डिफरेंस हमको देखने को ज़रूर मिलेगा। इन स्टैटिस्टिक्स या फिर इन फिगर्स को देखने के बाद फ्रेंड्स हम इतना अंदाज़ा ज़रूर लगा सकते हैं कि चीज़ें अभी वर्स्ट नहीं हुई है। There are still some hopes left for digital marketers. अब बात करते हैं हम जॉब अपॉर्चुनिटीज़ के बारे में। यदि हम जॉब अपॉर्चुनिटीज़ की बात करें तो जॉब अपॉर्चुनिटीज़ कहीं ना कहीं डिक्रीज होती हुई हमको ज़रूर दिखाई देगी, because the job opportunities are directly proportional to sales. यदि कंपनी में सेल्स ही नहीं होगा तो उस केस में वो लोग नई जॉब कैसे प्रोवाइड करेंगे। जैसे कि मैंने इस वीडियो के स्टार्टिंग में कहा था कि lockdown की वजह से काफ़ी ज़्यादा ऐसे कंपनीज हैं जिनको काफ़ी नुकसान हो रहा है, काफ़ी ज़्यादा बैडली हिट हुई है, जैसे कि hospitality sectors, event management companies, tours and travels का जो बिजनेस है इन पर्टिकुलर इंडस्ट्रीज़ को या फिर सेक्टर्स को काफ़ी ज़्यादा नुकसान हुआ है ड्यू टू lockdown. तो इसके वजह से हमको, अ, जॉब अपॉर्चुनिटीज़ काफ़ी ज़्यादा कम होती हुई दिखाई ज़रूर देगी। जहां lockdown से पहले 6 लोगों की रिक्वायरमेंट्स थी एक कंपनी में, तो वो डिक्रीज होकर 2 या 3 कहीं ना कहीं ज़रूर रह जाएगी। यदि हम अभी एंटरप्रेन्योर्स की बात करें तो बेसिकली दो टाइप्स के एंटरप्रेन्योर्स होते हैं। एक होते हैं सेल्स ड्रिवन एंटरप्रेन्योर्स एंड दूसरे होते हैं मार्केटिंग ड्रिवन एंटरप्रेन्योर्स। जो सेल्स ड्रिवन एंटरप्रेन्योर्स होते हैं उनका कहना ये होता है कि जब तक मेरा प्रोडक्ट या फिर जब तक मेरी सर्विस सेल नहीं होगी तब तक मैं मार्केटिंग में खर्चा नहीं करूंगा। तो बेसिकली इनका कहना ये होता है कि जब मैं एक हज़ार रुपये का प्रोडक्ट सेल कर दूंगा तो बेसिकली उस हज़ार रुपये में से 100 या 200 रुपये मैं मार्केटिंग में स्पेंड करूंगा। वेरएज जो मार्केटिंग ड्रिवन एंटरप्रेन्योर्स होते हैं उनका कहना यह होता है कि जब तक मैं मार्केटिंग नहीं करता तब तक मुझे सेल्स नहीं मिलेगा। तो यहाँ पे जो मार्केटिंग ड्रिवन एंटरप्रेन्योर्स है कहीं ना कहीं इस lockdown पीरियड में अपने बिजनेस को ऑफलाइन से online प्लेटफॉर्म पे promote ज़रूर कर रहे हैं एंड promote करने के बाद वो अपने बिजनेस को मार्केटिंग करने के लिए कहीं ना कहीं online प्लेटफॉर्म से स्पेंड भी कर रहे हैं। तो ये जो मार्केटिंग ड्रिवन एंटरप्रेन्योर्स है, बेसिकली ये सर्टेन लेवल तक जॉब अपॉर्चुनिटीज इंक्रीज ज़रूर करेंगे इंडिया के अंदर। यदि हम डिजिटल एडवर्टाइजमेंट स्पेंड की बात करें तो जैसे कि दोस्तों आप इस पर्टिकुलर ग्राफ में देख सकते हो, जो डिजिटल एडवर्टाइजमेंट स्पेंड था इन द ईयर ऑफ 2015 वो था 60 बिलियन रुपीस, जो कि आज की डेट में इंक्रीज होके हो चुका है ऑलमोस्ट 255 बिलियन रुपीस। तो इस पर्टिकुलर चीज़ को यदि आप देखोगे तो कहीं ना कहीं जॉब अपॉर्चुनिटीज ज़रूर रेज होती आपको दिखाई देगी। यदि एक सेक्टर में जॉब अपॉर्चुनिटीज़ कम हो रही है तो online प्लेटफॉर्म पे या फिर Digital Marketing में जॉब अपॉर्चुनिटीज़ इंक्रीज होने के बहुत ज़्यादा चांसेस है, जिसकी वजह से क्या हो जाएगा, एक स्टेबल सिचुएशन हमको क्रिएट होती हुई दिखाई देगी, जिसको हम एक इक्विलिब्रियम भी बोल सकते हैं। But the only thing is friends कि यदि आपको ये अपॉर्चुनिटीज ग्रैब करनी है तो आपको अपने आप को अपस्किल करना पड़ेगा, आपको सारी चीज़ें Digital Marketing से रिलेटेड सीखनी पड़ेगी। सो फ्रेंड्स, आज के वीडियो में बस इतना ही। यदि आपको ये वीडियो बहुत ज़्यादा यूजफुल लगता है तो प्लीज़ इसको लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा हमारे चैनल को। एंड मिलते हैं अगले वीडियो में। Thank you so much.